तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, पिछले शुक्रवार यानी कि 22 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी Prabhas की मच अवेटेड फिल्म Salaar, जिसको आज सिनेमाघरों में बारहवां दिन चल रहा है। यानी कि सिनेमाघरों में Salaar 11 दिन कंप्लीट कर चुकी है। और फिलहाल इस वीडियो में हम बात करेंगे Prabhas की फिल्म Salaar अपने पहले 11 दिनों में इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब रही, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज अपने बारहवें दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है और फिल्म का बारह दिनों का total world wide box office collection कितना हो जाएगा। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप Prabhas को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें फिल्म Salaar के Box Office Collection की, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि फैंस को इस फिल्म का बहुत ज्यादा इंतजार था, क्योंकि Prabhas एक बड़े सुपरस्टार है और प्रशांत नील के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी थी। प्रशांत नील जो केजीएफ चैप्टर वन और केजीएफ चैप्टर टू बना चुके हैं और ये एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी और यकीन मानिए वो सब आपको देखने को भी मिला जो आप देखना चाहते थे, क्योंकि इस Salaar में जिस तरह का एक्शन हमने देखा वो शायद इससे पहले आपने कभी किसी फिल्म में नहीं देखा। और Prabhas ने जिस तरह से अपने आप को परफॉर्म किया फिल्म Salaar में, वो वाकई काबिल तारीफ था और यही वजह रही कि हिंदुस्तान की जनता ने इस फिल्म को बहुत ज्यादा दिल से पसंद किया है। आप शायद यकीन नहीं करेंगे, फिर इस फिल्म में जितने जितनी उम्मीदें थी हिंदी भाषा में डंकी सामने थी Salaar के, लेकिन फिर भी डंकी के सामने Salaar ने हिंदी भाषा में भी बहुत अच्छा कलेक्शन किया। यहां तक कि इस फिल्म ने 100 करोड़ के आंकड़े को भी हिंदी भाषा में पार कर लिया है और तेलुगु में भी ये फिल्म इतिहास रच रच चुकी है। और इसके अलावा कन्नाडा, मलयालम, उन भाषाओं में भी इस फिल्म ने बहुत अच्छा कलेक्शन किया। यानी कि Salaar फिल्म ने अच्छा कलेक्शन तो किया, लेकिन जितनी उम्मीदें थी, जैसा सोच रहे थे, फिल्म की जिस तरह से शुरुआत हुई थी, वहां तक फिल्म नहीं पहुंच पा रही है। आपको बताता चलूं मैं कि Prabhas के साथ पृथ्वीराज सुकुमारन, श्रुति हसन, जगापति बाबू इस फिल्म में अहम किरदारों में थे और फिल्म का बजट 425 करोड़ रुपए का था, लेकिन दोनों पार्टों का मिला के 425 करोड़ रुपए का बजट है। अभी सिर्फ आपने एक ही पार्ट देखा है, दूसरा पार्ट इस फिल्म का आना अभी बाकी है। Salaar फिल्म ने बहुत अच्छी और बहुत बेहतरीन शुरुआत की थी। पूरे वर्ल्ड में इस फिल्म ने अपने पहले दिन 178 करोड़ 70 लाख रुपए की कमाई की थी। और दोस्तों ये साल 2023 की बॉलीवुड इंडस्ट्री से, साउथ इंडस्ट्री से, यानी कि अगर मैं ऑल टाइम हाईएस्ट इंडियन फिल्मों की बात करूं तो ये तीसरी सबसे बड़ी ओपनिंग थी। इसके अलावा Salaar फिल्म का जो तीन दिनों का वीकेंड था वो भी बहुत शानदार रहा। तीन दिनों के वीकेंड पर फिल्म ने पूरे वर्ल्ड में 402 करोड़ रुपए कमा लिए थे, जो बहुत ही बड़ा कलेक्शन था। तीन दिनों में 402 करोड़ रुपए की कमाई करना ये कोई छोटी मोटी बात नहीं थी। लेकिन उसके बाद फिल्म के कलेक्शन में हमें बहुत ज्यादा गिरावट देखने को मिली और फिल्म अभी तक वहां नहीं पहुंची है जहां इसको पहुंचना चाहिए था। अगर मैं अब तक के Box Office Collection की बात करूं तो दोस्तों दसवें दिन दसवें दिन फिल्म ने 15 करोड़ 10 लाख रुपए पूरे इंडिया से नेट कमाए थे, क्योंकि दिन संडे का था, दूसरा संडे था फिल्म Salaar का। तो 10 दिनों में Salaar फिल्म ने 345 करोड़ 27 लाख रुपए की कमाई पूरे इंडिया से नेट कर ली थी, सभी भाषाओं में। पूरे इंडिया से 345 करोड़ 27 लाख रुपए। तेलुगु भाषा में फिल्म ने कमा लिए थे एक सौ अट्ठानवे करोड़ 25 लाख रुपए। तमिल भाषा में फिल्म ने कमा लिए थे 16 करोड़ 55 लाख रुपए। मलयालम में फिल्म ने कमा लिए थे 10 करोड़ 29 लाख रुपए। कन्नड़ा लैंग्वेज में फिल्म ने कमा लिए थे 4 करोड़ 93 लाख रुपए और हिंदी भाषा में फिल्म ने 115 करोड़ 25 लाख रुपए कर लिए थे। तो ये बहुत बड़ी बात है, 10 दिनों में 345 करोड़ 27 लाख रुपए पांचों भाषाओं में फिल्म इंडिया में नेट कर चुकी थी। और वही फिल्म का जो इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन था वो 408 करोड़ रुपए था। ओवरसीज से फिल्म ने कमाए थे एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए 10 दिनों में। और फिल्म की जो टोटल कमाई थी पूरे वर्ल्ड में 10 दिनों की वो 601 करोड़ रुपए हो गई थी। जहां दोस्तों अपने 10 दिनों में ही Salaar फिल्म ने 600 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर लिया था। अब आता है 11वां दिन, यानी कि हैप्पी न्यू ईयर का दिन था 1 जनवरी। तो 15 करोड़ रुपए की इस फिल्म ने कमाई की 1 जनवरी को, जो कि बहुत शानदार मैं कलेक्शन कहूंगा। यानी कि संडे को भी 15 करोड़ 10 लाख रुपए था और 11वें दिन भी फिल्म ने 15 करोड़ रुपए की कमाई की। और आज 12वां दिन है तो आज फिल्म के कलेक्शन में हमें गिरावट देखने को मिलेगी। तो यहां पे फिल्म आज लगभग 7.5 से 8 करोड़ रुपए करेगी, या हो सकता है कि उससे नीचे भी 6-7 करोड़ तक भी ये फिल्म जाए। लेकिन फिर भी 12 दिनों का जो टोटल कलेक्शन है फिल्म Salaar का वो 366 करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो जाएगा। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में लगभग 638 करोड़ रुपए करती हुई हमें नजर आएगी, जो कि काबिल तारीफ है। और वैसे ही फिल्म Box Office पर सुपरहिट हो चुकी है। लेकिन दोस्तों आपको कैसे लगी थी फिल्म Salaar, कमेंट में जरूर बताइएगा।